हेलो, नमस्कार, मैं आशुतोष जोशी आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel A R astrologer और gemstone में। आज हम ऐसे टॉपिक में बात करने जा रहे हैं जो कि हर किसी की परेशानी, हर किसी का क्वेश्चन है, हर किसी के मन में ये बात है कि हम पैसा कमाते तो हैं लेकिन हमारे पास टिकता नहीं है, उसका क्या कारण है? महीना ख़त्म होने के पहले हमारी सैलरी ख़त्म हो जाती है, हम जो प्लानिंग कर रहे होते हैं वो प्लानिंग ख़त्म हो जाती है। कहने का मतलब ये है कि हम जैसा सोचते हैं वैसा नहीं हो पाता, पैसा टिकता नहीं है और हमारे काम जो होते हैं वहीं के वहीं रह जाते हैं। तो अगर आप लड़के हैं तो अपने राइट हैंड में देखिए, लड़की हैं तो अपने लेफ्ट हैंड में देखिए। इसे कहते हैं शुक्र का पर्वत। इसे कहते हैं शुक्र का पर्वत। अगर शुक्र पर्वत पर इस प्रकार की लाइन है, ऐसी खड़ी लाइन है, तो उसका क्या मतलब है? अगर जिस व्यक्ति के हाथ पे इस प्रकार की खड़ी लाइन है उसे हर प्रकार की सुख सुविधाएं मिलती है, उन्हें हर चीज़ समय से उनके पास आ जाती है, उनके पैसे में बचत होती है, ये ज़मीन जायदाद अच्छे से खरीद सकते हैं, ये अच्छी जगह इन्वेस्ट कर सकते हैं, इनका पैसा हमेशा बचा रहेगा। कहने का मतलब ये है ये हमेशा खुश रहेंगे और सुखी रहेंगे। दूसरी चीज़ मैं आप लोग को बता दूं, इसे कहते हैं वर्टिकल लाइन और इसे कहते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन। अगर आपके हाथों में हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं तो ये चीज़ इसका अपोजिट हो जाता है। आप लोग के पास पैसे नहीं टिकेंगे, मेहनत बहुत होगी लेकिन आपके हाथ में सिर्फ थोड़ा लगेगा। मेहनत तो आप बहुत करते हैं लेकिन मेहनत के बावजूद आपको फल नहीं मिलता। आप अपनी ज़मीन नहीं खरीद सकते, मनपसंद चीज़, मनपसंद चीज़ें आप यूज़ नहीं कर सकते, किसी को आप गिफ्ट नहीं दे सकते, किसी से आप कोई चीज़ शेयर नहीं कर सकते, चाहे वो पैसे से रिलेटेड हो, चाहे रिश्तेदारों से रिलेटेड हो, चाहे दोस्त यारों से रिलेटेड हो, जिससे भी रिलेटेड हो। अगर आप पैसे का व्यवहार करना चाहें किसी से तो आप कर ही नहीं सकते। आप खुद के लिए नहीं कुछ कर सकते तो दूसरे का तो सोचना छोड़ ही दीजिए। तो ये सब चीज़ें आपको शुक्र से देती है। अगर मान लीजिए ये लाइन ना हो, वर्टिकल लाइन ना हो, सिर्फ हॉरिजॉन्टल लाइन हो, तो ये चीज़ आपको बहुत नुकसानदायक है। आपको मेहनत बहुत है लेकिन परिणाम बहुत कम। अगर इसके मुताबिक ये लाइन हो, वर्टिकल लाइन हो, हॉरिजॉन्टल लाइन ना हो, तो आप लोग को अपने जीवन में हर प्रकार के सुख सुविधाएं मिलती है, कम मेहनत पे ज़्यादा चीज़ें मिलती है और बहुत सारी चीज़ें आपकी शॉर्ट आउट हो जाती है। आपके सोचने के पहले आपके प्लानिंग के हिसाब से हर काम बनना शुरू हो जाते हैं। तो ये तो हो गया पहली बात। अब दूसरी चीज़ में आ जाते हैं, इसे कहते हैं हार्ट लाइन, हृदय रेखा भी कहा जाता है। अगर ये दो भागों में बट के इस तरफ चले जाए, आप देख सकते हैं मेरे हाथ में, अगर ये दो भागों में बट के इस तरफ चले जाए, इसे कहते हैं मंगल का पर्वत। अगर ये नॉर्मल है ऐसी जा रही है नॉर्मल, कोई दिक्कत नहीं, कोई लाइन टच नहीं कर रही है, तो कोई दिक्कत नहीं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ये टच करके इधर टच हो रही है, दो भागों में डिवाइड होके इधर से ब्रांच निकल के इधर जा रही है, तो ये मंगल दोष का निर्माण करती है। और अगर ये सिर्फ डायरेक्ट इस तरफ चले जाए, दूसरी ब्रांच ना हो, सिर्फ इसी तरफ चले जाए, ऐसे हो जाए, तो भी ये मंगल दोष का निर्माण करती है। तो मंगल दोष के होने से इंसान की चीज़ों में कमी आ जाती है, उनकी सुख सुविधा में कमी आ जाती है, पैसों में दिक्कत होती है, काम काज में दिक्कत होती है और सबसे मेन शादी में प्रॉब्लम होती है। जी हाँ, मंगल दोष एक ऐसा दोष है जिसे मांगलिक कहा जाता है जन्म कुंडली के हिसाब से, और मंगल दोष का निर्माण जातक को हमेशा दुखी रखता है। शारीरिक, मानसिक और आर्थिक, ये तीनों चीज़ों से मंगल दोष आपको दुखी करता है। अगर आपको मंगल दोष है तो आपको शादी से रिलेटेड दिक्कत होगी, रिश्ते नहीं आएंगे, आएंगे तो किसी ना किसी प्रकार से टूट जाएंगे, आपकी सगाई हो जाएगी लेकिन शादी नहीं हो पाएगी, सगाई टूट जाएगी। अगर शादी किसी ना किसी प्रकार से आपकी हो गई, मान लीजिए आपने कैसे भी करके शादी ब्याह आपने कर लिया, तो शादी टिकेगी नहीं, और टिक भी गई तो आपके फैमिलीज मेंबर से, आपके इन लॉज से, आपके हस्बैंड से आपकी कभी नहीं पटेगी। हमेशा आप लोग का झगड़ा ही चलेगा, मन मुटाव चलेगा, किसी ना किसी बात को लेकर आप लोगों के अंदर अनबन चलती ही रहेगी, चाहे वो पैसे से रिलेटेड हो, चाहे वो किसी चीज़ से रिलेटेड हो, चाहे वो कोई भी बात हो, आप लोग के मन में हमेशा दुविधा बनी रहेगी। अगर ये सही रहा, इसका निवारण आपने करा लिया, मंगल दोष शांत करा लिया आपने, तो आप अपने चीज़ों को बहुत हद तक ठीक कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आपका मंगल शांत हो गया, मंगल से रिलेटेड दिक्कतें ख़त्म हो गई, तो आपको हमेशा सुख सुविधाएं मिलेगी, अच्छा जीवन साथी मिलेगा, मन चाहा जीवन साथी मिलेगा। अगर आप प्यार मोहब्बत में हैं, अगर आप रिलेशनशिप में हैं, तो भी आपको दिक्कत नहीं आएगी, अच्छी चीज़ें चलेगी। और कह सकते हैं आपके बॉयफ्रेंड से या आपकी गर्लफ्रेंड से आपकी शादी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। जी हाँ, ये सब चीज़ें आप लोग की ठीक कर देगा और आपको हमेशा अच्छी चीज़ें देगा। आप अपने मन की ज़मीन खरीद सकते हैं। मंगल ज़मीन का भी कारक है। जी हाँ, मंगल जो होता है ज़मीन जायदाद का, प्रॉपर्टी का भी कारक है। अगर आपका मंगल सही रहा, आपका शुक्र सही रहा, तो आप मन की चीज़ें खरीद सकते हैं, मन की प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, कहीं अच्छी जगह इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपकी बहुत सारी चीज़ें पे ये कारगर सिद्ध होता है।
शादी भी मनपसंद जगह पे हो जाती है और ये सब चीज़ें दिक्कत खत्म हो जाती है। अगर आपके हाथ में ये दो चिन्ह खराब है तो आपके पास कभी भी पैसा टिकेगा नहीं। पैसा आएगा ज़रूर, लेकिन कैसे खर्च होगा वो आपको भी नहीं पता चल पाएगा। आप कहीं भी कैसे खर्च करेंगे, आप प्लानिंग जो बनाएंगे वो प्लानिंग आपकी फेल हो जाएगी, किसी ना किसी प्रकार से आपको दिक्कत बनी ही रहेगी। तो आपको करना क्या है, आपको दो रेमेडीज़ करनी है। पहले तो मंगल शांत कराना है। फर्स्ट प्रियोरिटी में आपको मंगल शांत कराना ही पड़ेगा। अगर मंगल शांत आप कराएंगे तो आपकी चीज़ें 50% से 60% तक आपकी चीज़ें ठीक हो जाएगी, सुधर जाएगी, शादी हो जाएगी आपकी, आपके मंगल मांगलिक कार्य होने अच्छे शुरू हो जाएंगे, शादी ब्याह हो जाएगी, लोगों से पटना शुरू हो जाएगा, आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा। एक चीज़ और बता दूं, अगर मंगल और शुक्र आपका कमज़ोर है तो आपको कॉन्फिडेंस लेवल भी हमेशा कम ही रहेगा। किसी न किसी प्रकार के किसी से छूटने का डर, किसी से बातचीत करने में डर, किसी का विच्छेदन होने से डर, हर प्रकार से आपको डर बना ही रहेगा। मन में किसी न किसी प्रकार से डर बना ही रहेगा। शादी में भी दिक्कत आएगी, चीज़ें खराब होनी शुरू हो जाएगी। तो आपको इसको शांत कराना है और शुक्र के भी उपाय करने हैं। अगर आप शुक्र के और मंगल के दोनों के उपाय करना चाहते हैं तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर है, आप उस पर कॉल करके समाधान प्राप्त कर सकते हैं और चीज़ें आपको एकदम सही बताई जाएगी। अगर आपको किसी दूसरे पंडित से करना है, आपके परिचित पंडित या पुरोहित से आप कराना चाहते हैं ये शांत, तो आप बिल्कुल करा सकते हैं, क्योंकि जहाँ विश्वास है वहीं पे काम करने में मज़ा आएगा और आपकी चीज़ें में बढ़ोतरी होगी और आपका काम बनता जाएगा। आप मंगल का दान करें, शिव जी पर मसूर की दाल, ऐसे करके मसूर की दाल आप पे शिवलिंग पर चढ़ाना है, इससे भी मंगल शांत हो सकता है। मंगल के उपाय ये टेम्पररी उपाय है, लेकिन आपको मंगल शांत कराना ही पड़ेगा। और शुक्र का, शुक्र के लिए आपको क्या करना है, साफ सुथरा रहना है, खुश रहना है, सुंदर रहना है, हंसते रहना है और ध्यान रखना है अपना। प्रणाम करके हर आधे घंटे में पानी पीजिए और अपना खूब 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 ख्याल रखिए। और आपको भी आज का कंटेंट पसंद आया तो मेरे चैनल को लाइक करें, share करें और subscribe करें और देखते रहें A.R.astrologer gemstone. Thank you.